Welcome to Study Politics. आज हम बात करेंगे democratic transition, ठीक है, यानी Democracy की तरफ जो ट्रांजिशन है वो कैसे होती है। और आज की वीडियो में जो हमारा Perspective है वो rational choice perspective होगा, यानी हम देखेंगे कि rational choice theory वो इस बात को कैसे जस्टिफाई करती है कि Democracy की तरफ जो ट्रांजिशन है, यानी Democracy कैसे आती है, इसको ये कैसे जस्टिफाई करती है। आज हम बात करेंगे एलीट सेंटर्ड एक्सप्लेनेशन, यानी एक ये है जो rational choice perspective के हिसाब से इस बात को वाज़ेह करती है कि Democracy की तरफ ट्रांजिशन कैसे होती है, और एक है mass based mobilization, जिसे हम इसको हम बोलते हैं top down democracy, इसको हम बोलते हैं democracy from below. तो इन दोनों चीज़ों को हम देखेंगे कि rational choice theory कैसे जस्टिफाई करती है कि democratic transition कैसे होती है। तो आइए इसको शुरू करते हैं। तो सबसे पहले हम इन शॉर्ट देख लेते हैं कि rational choice perspective basically क्या है। तो इसमें जो यूनिट ऑफ एनालिसिस होता है वो individual होता है, यानी ये individual को देखते हैं कि individual ज़ाती फ़ैसले लेता है, individual is independent, वो हर काम करने से पहले कॉस्ट बेनिफिट एनालिसिस करता है, जिस काम में उसे फ़ायदा होता है वो काम वो कर लेता है, जिसमें नहीं होता वो काम वो नहीं करता। इन शॉर्ट कि हर इंसान सेल्फ इंटरेस्टेड है, वो खुद गरज़ है, वो हमेशा वो काम करेगा जो उसके फ़ायदे में होगा। इसके अलावा स्ट्रेटजिक कैलकुलेशन है जो कि स्ट्रेटजिक इन्वायरमेंट में की जाती है, कि जिस तरह फ़र्ज़ करें मैं एक यूट्यूबर हूँ, मेरा स्ट्रेटजिक इन्वायरमेंट क्या है कि मैं एक यूट्यूबर हूँ। अब मेरा इसमें इंटरेस्ट क्या है कि मेरे ज़्यादा से ज़्यादा व्यूज़ हों, ज़्यादा मेरे सब्सक्राइबर हों, यानी इस तरह की चीज़ें। आप स्टूडेंट हैं, आपका ये है कि आपका अच्छा जीपीए आए, आपके अच्छे मार्क्स आएँ। एक पॉलिटिशियन का स्ट्रेटजिक इन्वायरमेंट क्या होता है कि वो political पावर को रिटेन करे, election वोन करे, यानी हर शख्स का एक स्ट्रेटजिक इन्वायरमेंट होता है कि जिसमें वो ख़ास तरह के डिसीजन लेता है। इस इस बात को हम आगे देखेंगे एलीट सेंटर में। इसके अलावा स्ट्रेटजिक कैलकुलेशन, ये वही बात है कि कॉस्ट बेनिफिट एनालिसिस करता है और जिस काम में फ़ायदा हो वो काम वो करेगा, जिसमें नहीं है वो काम वो कभी नहीं करेगा। तो ये मैंने आपको इंतहाई इन शॉर्ट सिर्फ एक कंसेप्ट दिया है। अगर आप ज़्यादा डिटेल से जानना चाहते हैं तो आप मेरी अलग से rational choice theory पर वीडियो देख सकते हैं। तो इसको हम आगे देखते हैं। बेसिक पॉइंट आपने सेल्फ इंटरेस्ट जहन में रखना है और स्ट्रेटजिक इन्वायरमेंट इसको जहन में रखना है कि हर शख्स हमेशा वो काम करेगा जिसमें उसे फ़ायदा है। तो आइए इसको शुरू करते हैं। तो सबसे पहले आता है एलीट सेंटर एक्सप्लेनेशन, जिसे हम टॉप डाउन भी बोलते हैं, यानी जो Democracy है वो एलीट की तरफ से आती है, टॉप से आती है नीचे की तरफ। अब इसमें क्या होता है कि democracy particularly from authoritarian regime result of split among elite. अब ये जो अथॉरिटेरियन रिजम होते हैं इसमें मिलिट्री भी आता है, इसमें सिंगल पार्टी भी आता है, इसमें पर्सनलिस्ट भी आता है। मिलिट्री का तो आपको पता ही है कि जैसे पाकिस्तान में आप ले लें अयूब खान का, ज़ियाउल हक का या परवेज़ मुशर्रफ का। इसी तरह जो सिंगल पार्टी है वो आप चाइना की एग्जांपल ले लें, और पर्सनलिस्ट रिजम जिसे हम बोलते हैं वो आप सद्दाम हुसैन की मिसाल ले लें। तो ये जो ट्रांजिशन होती है अथॉरिटेरियन रिजम से, जो तीन मैंने आपको बताए हैं, ये किस वजह से होती है? Result of split among elite, कि जब एलीट में आपस में ना इत्तफाकी पैदा होती है तो फिर जो democratic transition है इसके चांसेस ज़्यादा हो जाते हैं। कैसे होते हैं इसको हम देखते हैं कि hard liners and soft liners, कि ये जो एलीट क्लास होती है इसमें जो दो ग्रुप्स होते हैं, एक होते हैं हार्ड लाइनर्स एक होते हैं सॉफ्ट लाइनर्स और ये वही होते हैं कि डिसीजन मेकिंग एक्टर्स। कि ज़ाहिर बात है बेसिकली एलीट होती यही है। एलीट में आप कुछ लोग ज़्यादा सख्त होते हैं, कुछ लोग कुछ नरम होते हैं। इसके अलावा इनमें एक थर्ड पार्टी भी होती है जो कि एलीट में नहीं होती, लेकिन ये बिलो भी नहीं होती, यानी मिडल में आप कह लें। ये क्या ये कौन होते हैं? Are moderate who want political change. ठीक है, अब ज़ाहिर बात है जो एलीट क्लास है कभी भी उसके इंटरेस्ट में तो ये नहीं होगा कि कोई भी चेंजिंग आए, यानी स्टेटस को ख़राब हो, क्योंकि एक शख्स है यानी उसे फ़ायदा हो रहा है, तो ज़ाहिर बात है वो तो नहीं कहेगा कि कोई निज़ाम चेंज हो। अगर कोई भी तब्दीली आएगी तो ज़ाहिर बात है जो उसे फ़ायदा हो रहा है उसको वो इन्फ्लुएंस करेगी। लिहाजा जो अमीर शख्स होता है, जो एलीट क्लास होती है, वो हमेशा ये चाहती है कि जैसा स्टेटस को है वो वैसा का वैसा रहे। लिहाजा जो एलीट क्लास है ये कभी ख़ुद नहीं कहेगी कि हम Democracy लेके आते हैं, क्योंकि ज़ाहिर बात है एलीट हमेशा कम होती है, जो गरीब होते हैं वो हमेशा ज़्यादा होते हैं। तो Democracy आएगी तो जो वर्किंग क्लास है उसको पावर ज़्यादा मिलेगी, वो अपनी मर्ज़ी के नुमाइंदे लेके आएंगे, अपनी मर्ज़ी के फ़ैसले करेंगे, यानी जो पावर होगी वो वर्किंग क्लास के पास चले जाएगी। तो जो एलीट क्लास है ये बेसिकली कभी खुद से इनिशिएटिव नहीं लेगी। तो अब क्या होता है कि ये जो मॉडरेट किस्म के लोग होते हैं ये political चेंज की डिमांड करते हैं। Demand basic incentive for elites. अब जैसे पीछे मैंने आपको बताया था कि स्ट्रेटजिक इन्वायरमेंट होता है, तो ये जो एलीट क्लास होती है जब इनसे डिमांड्स की जाती हैं, ठीक है, इन मॉडरेट की तरफ से जिनको सपोर्ट करते हैं जो दूसरे आम लोग होते हैं, तो फिर इनका जो स्ट्रेटजिक इन्वायरमेंट होता है वो थोड़ा हरकत में आता है। अब कैसे हरकत में आता है इसको आप नीचे देखिए कि once demands are raised elites are pressurized to give political concessions. कि जब एलीट क्लास से डिमांड की जाती हैं कि आप Democracy की तरफ आएँ या कम अज़ कम डेमोक्रेटिक रिफॉर्म्स लेके आएँ, तो ज़ाहिर बात है वो कुछ ना कुछ तो आपको रिस्पॉन्स देंगे। अब क्या अब इस तरह की दो कंडीशन पैदा होती हैं। पहली क्या है कि if elites are united the demands will be crushed. कि ज़ाहिर बात है एलीट अगर यूनाइटेड हैं, जो हार्ड लाइनर्स हैं और सॉफ्ट लाइनर्स हैं, अगर इनमें इत्तेफाक है तो डिमांड जैसी भी है उसको क्रश कर दिया जाएगा। अब इससे पहले भी इनका एक स्ट्रेटेजिक इन्वायरमेंट बनेगा जिसमें ये कॉस्ट बेनिफिट एनालिसिस करेंगे। तो ज़ाहिर बात है कोई भी एलीट जब भी कॉस्ट बेनिफिट एनालिसिस करेगा तो वो यही कहेगा कि जो डिमांड्स आ रही हैं इनको क्रश कर दिया जाए, क्योंकि अगर डिमांड्स को एक्सेप्ट कर लिया जाएगा तो जो हमारा आ, हमारी पोजीशन है उसको ख़तरा होगा। तो ज़ाहिर बात है किसी के फ़ायदे में ये नहीं है कि उसकी पोजीशन को ख़तरा हो। एलीट क्लास के हमेशा फ़ायदे में, हमेशा उस जब वो कॉस्ट बेनिफिट एनालिसिस करते हैं तो उनके फ़ायदे में तो यही है कि जैसा सिस्टम चल रहा है ये वैसे ही चलता रहे। लिहाजा अगर एलीट क्लास से डिमांड्स की जाती हैं कि political चेंज लेके आएँ, तो अगर तो वो यूनाइटेड हैं तो इसको क्रश कर दिया जाएगा। अब इसकी मिसाल देखिए कि चाइना में 1989 में प्रोटेस्ट हुआ बीजिंग में, जिसमें एक मिलियन से ज़्यादा लोग शामिल हुए और उन्होंने जो political चेंज था उसकी बात की। अब इसमें क्या हुआ कि एक तरफ हार्ड लाइनर थे, एक तरफ सॉफ्ट लाइनर थे। हार्ड लाइनर कहते थे कि इसको क्रश कर दिया जाए और जो सॉफ्ट लाइनर थे उनका कहना था कि कुछ political कंसेशन दी जाए। लेकिन बाद में जो हार्ड लाइनर थे वो वोन कर गए और इस प्रोटेस्ट को क्रश करने के लिए आर्मी भेजी गई, टैंक्स का इस्तेमाल किया गया।
और इस तरह यानी वन मिलियन से ज़्यादा लोग जो प्रोटेस्ट कर रहे थे उनको बुरी तरह से क्रश कर दिया गया। और कहा जाता है कि 1989 के बाद आज तक इस तरह का प्रोटेस्ट दोबारा देखने को नहीं मिला है, यानी जो डिमांड की गई उसको बुरी तरह क्रश कर दिया गया। इसके अलावा ईरान के अंदर देखिए 2009 में मोहम्मद अहमदीनेजाद 60 परसेंट वोट लेके प्रेसिडेंट बने। इसके जो मद्दे मुकाबिल था वो मीर हुसैन मुज़लवी था, ठीक है। तो ये हार गया, ज़ाहिरी बात है, इसे 60 परसेंट मिले तो इसने प्रोटेस्ट करना शुरू कर दिया एंटी गवर्नमेंट। और ईरान के अंदर भी जो हार्ड लाइनर थे वो वोन कर गए और जो प्रोटेस्ट हो रहा था उसको क्रश कर दिया गया। अब ये दो मिसालें, एक चाइना की और एक ईरान की, वो थी कि जिसमें जो प्रोटेस्ट हुआ उसको बुरी तरह कुचल दिया गया। अब Middle East and North Africa में आप देखिए कि 2010-2012 में जो अरब स्प्रिंग आया, अरब स्प्रिंग पर मेरी इन्हीं वीडियो में आगे एक वीडियो आएगी, ठीक है, उसमें हम डिटेल से बात करेंगे कि वो क्या है, क्यों हुई और उसमें क्या सारा सिस्टम था। तो मुख्तसर ये कि तारिक मोहम्मद बुजीज़ी के नाम से एक शख्स ने एक म्यूनसिपल कंपनी के सामने, दफ्तर के सामने तुनिसिया में अपने आप को आग लगा ली, जिसकी वजह से पहले तुनिसिया में एहतजाज हुआ और फिर वो पूरे के पूरे अरब कंट्री में फैल गया। अब ये जो प्रोटेस्ट हो रहा था इसमें जो डिमांड की जा रही थी, ज़ाहिर बात है वो political चेंज की की जा रही थी। तो this led to oust Zainul Abidine bin Ali, जो कि तुनिसिया में 25 साल से हुक्मरान था। तो तुनिसिया के अंदर जो एहतजाज किया गया उसका तो फ़ायदा हो गया कि जो 25 साल से हुक्मरान था वो हट गया और 2016 में जो तुनिसिया था वो एक Democracy बन गया। इससे पहले वहाँ पर भी बादशाह थी, लेकिन तुनिसिया के अलावा बाकी सारे के सारे अरब कंट्रीज़ में जहाँ पर ये अरब स्प्रिंग आया, जहाँ पर प्रोटेस्ट हुआ, कहीं भी Democracy हमें देखने को नहीं मिलती। बल्कि कुछ कंट्रीज़ जिस तरह सऊदी अरेबिया है, वहाँ पर लोगों को कुछ यानी कि उनके उनको मुराद दी गई, लोगों के लिए काम किया गया, लेकिन political पार्टिसिपेशन नहीं दी गई। कई कंट्रीज़ ऐसे मिलते हैं जहाँ पर बिल्कुल जो लोग थे उनको क्रश कर दिया गया। लेकिन जहाँ पर यह मामला शुरू हुआ था यानी तुनिसिया में, जहाँ पर प्रोटेस्ट बहुत ज़्यादा स्ट्रॉन्ग था, 2016 में वहाँ पर Democracy को अचीव कर लिया गया। अब ये जो सारी बातें हमने की हैं, बेसिकली इसका आर्ग्यूमेंट क्या है? इसका आर्ग्यूमेंट दोबारा आपको रैशनल चॉइस थ्योरी देती है कि जब जो एलिट क्लास होती है उनसे डिमांड की जाती है political रिफॉर्म की या Democracy की, तो जब वो अपने स्ट्रेटेजिक इन्वायरमेंट में कॉस्ट बेनिफिट एनालिसिस करते हैं, तो अगर तो उनके कॉस्ट बेनिफिट एनालिसिस में ये बात आ जाए कि अगर हम इनको political रिफॉर्म नहीं देते, हम इनको Democracy नहीं देते, ठीक है, Democracy की तरफ ट्रांजिशन नहीं करते, तो इससे हमें कोई नुकसान नहीं होगा बल्कि हमें फ़ायदा ही होगा, यानी मुख्तसर यह कि नुकसान नहीं होगा, तो वो कभी भी आपको political रिफॉर्म की तरफ नहीं लेके आएंगे। लिहाजा जब भी आप प्रोटेस्ट करें तो प्रोटेस्ट इतना स्ट्रॉन्ग करें कि जब एलिट क्लास अपना स्ट्रेटेजिक इन्वायरमेंट में कॉस्ट बेनिफिट एनालिसिस करे तो उनके जो कॉस्ट बेनिफिट एनालिसिस है उनके जहन में ये बात जाए कि अगर वो Democracy की तरफ ट्रांजिशन नहीं करते, अगर वो political रिफॉर्म नहीं करते, तो इससे उनको बेसिकली नुकसान होगा। क्यों? क्योंकि प्रोटेस्ट जो है, जो political डिमांड्स हैं वो इतनी स्ट्रॉन्ग है, उनके पीछे पावर इतनी ज़्यादा है कि अगर वो उसको एक्सेप्ट नहीं करेंगे तो बदले में जो एलिट क्लास है वो नुकसान सिर्फ उन्हीं का होगा। यही मिसाल हमें तुनिसिया में मिलती है कि यहाँ पर जो 25 साल से हुक्मरान था वो हट गया, ठीक है, और 2016 में तुनिसिया में Democracy आ गई क्योंकि यहाँ पर प्रोटेस्ट बहुत ज़्यादा स्ट्रॉन्ग था। बाकी जो अरब कंट्रीज़ हैं कहीं भी Democracy हमें देखने को नहीं मिली, क्योंकि इसकी एक वजह यह भी हो सकती है कि जो प्रोटेस्ट था वो बहुत ज़्यादा स्ट्रॉन्ग नहीं था और जो अथॉरिटीज़ थी, जो पावर में थे, जो एलिट क्लास थी, वो बहुत ज़्यादा स्ट्रॉन्ग थी। तो ज़ाहिर बात है इसी वजह से उन्होंने जो मैस प्रोटेस्ट था उसको बुरी तरह से कुचल दिया। तो एक तो ये हो गया कि इस तरीके से आप Democracy को अचीव कर सकते हैं। नंबर दो पॉइंट क्या आता है कि if soft liners equal to hard liners, कि अगर जो सॉफ्ट लाइनर्स हैं और जो हार्ड लाइनर्स हैं वो एक दूसरे की उनकी पावर बराबर है। ज़ाहिर बात है जो हमने ईरान की बात की और पीछे चाइना की बात की, वहाँ पर जो हार्ड लाइनर थे वो ज़्यादा स्ट्रॉन्ग थे, इस वजह से उन्होंने कुचल दिया। सॉफ्ट लाइनर्स तुनिसिया में ज़्यादा थे, ठीक है, इसके अलावा कुछ और अरब कंट्रीज़ हैं कि जहाँ पर रिफॉर्म्स दी गई, तो लिहाजा वो वोन कर गए। लेकिन एक ऐसा कंट्री हो जहाँ पर सॉफ्ट लाइनर्स हार्ड लाइनर्स बराबर हैं और जो अपोजिशन है वो मॉडरेट है, तो फिर क्या होता है, देन पैक्ट्स यानी मुआहदे साइन किए जाते हैं, निगोशिएशंस, गुफ्तगू, बातचीत होती है, एग्रीमेंट्स, बारगेनिंग यानी लेन देन होता है, कॉम्प्रोमाइज़ किया जाता है, फार्मूला फॉर पावर शेयरिंग, इस तरह की चीज़ें होती हैं। अब ये सारी चीज़ें मुश्किल नहीं है, आप इस, इसको अंडरस्टैंड कर सकते हैं। बेसिक पॉइंट क्या है कि सॉफ्ट लाइनर्स और हार्ड लाइनर्स ये बराबर हों और जो अपोजिशन है वो बहुत ज़्यादा सख्त ना हो, यानी वो एक बात पर डटी ना रहे कि ये हमारी डिमांड है और हमें यही चाहिए, बल्कि जिस जिस बंदे से आप डिमांड कर रहे हैं, यानी जो एलीट है और जो बंदा डिमांड कर रहा है, उनमें अगर एक मॉडरेट किस्म का माहौल पाया जाता है तो फिर आप पैक्ट साइन करें, निगोशिएशन करें, एग्रीमेंट करें, कंप्रोमाइज़ करें, फार्मूला फॉर पावर शेयरिंग करें कि किस तरह से चीज़ों को आगे लेके जाना है। तो इस तरीके से जो एलीट क्लास होती है वो भी Democracy की तरफ ट्रांजिशन कर सकती है। तो ये था बेसिकली एलीट सेंटर्ड एक्सप्लेनेशन के टॉप डाउन कि अगर आप ऊपर से नीचे Democracy लेके आना चाहते हैं एलीट क्लास से, तो उसके लिए क्या तरीक़ाकार होता है या किस तरह से आती है। अब हम देखते हैं कि डेमोक्रेटाइजेशन फ्रॉम बिलो के नीचे से Democracy कैसे आती है, यानी एक आम बंदा वो Democracy कैसे लेके आता है। अब इस पॉइंट को जो स्ट्रक्चरल Perspective है वो सबसे बेहतरीन जस्टिफाई करता है, लेकिन हम इसको रैशनल चॉइस थ्योरी से के Perspective से ही करेंगे। अगर आप स्ट्रक्चर पर मेरी अलग से वीडियो देखना चाहें तो आप वो देख सकते हैं। तो ये क्या कहते हैं कि those who democratize social movements were critical, कि वो कंट्री कि जिनमें Democracy आई उनमें जो social मूवमेंट थी वो बहुत ज़्यादा क्रिटिकल थी। ये वही पीछे वाली बात है जो अरब स्प्रिंग आया था, तो ज़ाहिर बात है इसको हम social मूवमेंट भी कह सकते हैं। तो ये एक क्रिटिकल पॉइंट था तुनिसिया में Democracy लाने में। इट प्रोड्यूस्ड ट्रांसनेशनल लीडर्स। अब ट्रांसनेशनल लीडर क्या होता है कि जिस तरह फ़र्ज़ करें पाकिस्तान में एक ऐसा बंदा हो कि उसको पंजाबी भी अपना लीडर माने, बलोची भी अपना लीडर माने, सिंधी भी अपना लीडर माने और के पी के वाले भी अपना लीडर माने, तो वो बंदा कौन होगा? ट्रांसनेशनल लीडर होगा। यानी फ़र्ज़ करें हम क़ायद आज़म को कहते हैं कि वो एक ट्रांसनेशनल लीडर था।
तो आज के दौर में पाकिस्तान के अंदर क्या एक ट्रांसनेशनल लीडर है? ठीक है तो आप इस पर सोचिए कि है या नहीं है। तो बहरहाल जो डेमोक्रेटाइजेशन फ्रॉम बिलो है, इनका कहना ये है कि जब social movements create होती हैं, democracy की डिमांड की जाती है तो इससे क्या होता है कि ट्रांसनेशनल लीडर्स बनती हैं, जो कि सारे लोगों का एक ही नुमाइंदा होता है। वर not from elite और ये बंदा एलीट में से नहीं होता become popular because of societal support और ये सिर्फ हमेशा इसलिए पॉपुलर होता है क्योंकि इसे आम लोगों की सपोर्ट मिलती है। अब इसकी हमें एक एग्जांपल मिलती है फ्रेंच रेवोल्यूशन से, ठीक है। अगर आपने चार्ल्स डिकिंसन का नावल पढ़ा है a tale of two cities तो उसमें हमें एक किरदार मिलता है मैडम डिफार्ज। अगर आपने वो नावल पढ़ा है तो आपको ये मेरा हिंट समझ में आ गया होगा कि ये जो लीडर की बात कर रहे हैं ट्रांसनेशनल लीडर जो कि एलीट में से नहीं होता बल्कि आम लोगों में से ही होता है और वो लोग उसे सपोर्ट करते हैं। तो अ टेल ऑफ टू सिटीज़ में मैडम डिफार्ज होती हैं जो कि बेसिकली लीडर ऑफ रेवोल्यूशन बनती हैं और जो एंशिएंट राइम होता है बेसिकली जो फ्रेंच का सिस्टम होता है फ्यूडल सिस्टम होता है इसको वो ख़त्म कर देते हैं, यानी एक रेवोल्यूशन लेके आते हैं। 98 परसेंट लोग होते हैं फ्रेंच के, उन पर सिर्फ टू परसेंट लोग हुक्मरानी करते हैं। तो 1789 में फ्रेंच रेवोल्यूशन आता है, जिस पर आप मेरी अलग से वीडियो देख सकते हैं। तो ये क्या करते हैं, फ्यूडलिज्म के निज़ाम का ख़ात्मा करते हैं और एक रिपब्लिक कायम करते हैं, फर्स्ट रिपब्लिक ऑफ फ्रांस। तो ये बेसिकली जस्ट एक रेफरेंस के तौर पर मैंने लिया है। अगर आप नॉवल पढ़ते हैं तो आपको पता चल गया होगा, चूँकि मैं एक लिटरेचर का स्टूडेंट हूँ, फ्रेंच वेस्टर्न लिटरेचर मैंने अभी पढ़ रहा हूँ, मैं चूँकि अभी स्टूडेंट हूँ, तो इस हवाले से मैंने इसका हवाला दिया। तो when balance of power imposed their will on weak weak elite, कि जब जो बैलेंस ऑफ पावर की शिफ्ट होती है वो वर्किंग क्लास की तरफ जाती है, आम लोगों की तरफ जाती है। ज़ाहिर बात है एलीट हमेशा कम होती हैं, वर्किंग क्लास हमेशा ज़्यादा होती है, गरीब ज़्यादा होती है। तो जब ये रियलाइज़ करते हैं कि हमारे पास पावर ज़्यादा है, हमारे पास जो ह्यूमन रिसोर्स है वो ज़्यादा है और काम हमारे करने से ही होता है, तो जो बैलेंस ऑफ पावर होती है ये जो वर्किंग क्लास होती है इनकी तरफ शिफ्ट हो जाती है। और जब ये शिफ्ट होती है और जब ये इस बात को रियलाइज़ कर लेती है तो फिर ये क्या करते हैं, impose their will on weak elite. इसमें क्या होता है कि mass mobilization forced authoritarian to bargaining table, give resource advantage to opposition, create mandate for political change. कि ज़ाहिर बात है ये तादाद में ज़्यादा होती हैं, ये एक मैंडेट बना देते हैं, गिव रिसोर्स एडवांटेज, एलीट बहुत कम होती हैं, ये बहुत ज़्यादा होते हैं। तो जो एलीट क्लास होती है इसके पास कोई चांस ही नहीं होता, यानी वो जो कॉस्ट बेनिफिट एनालिसिस करते हैं तो उनके मुफाद में कभी ये जाता ही नहीं है कि वो आगे से रजिस्ट करेंगे। रजिस्ट करेंगे तो ज़ाहिर बात उनको नुकसान होगा, जिस तरह फ्रेंच रेवोल्यूशन में हुआ था। मैडम डिफार्ज ने और इनके साथ जो रेवोल्यूशनरी थे उन सब ने जो फ्रांस का बादशाह था उस वक़्त उसको उसका सर काट दिया, सर कलम कर दिया। इसके अलावा बड़े बड़े जो फ्यूडल लॉर्ड थे, बड़े बड़े जो लैंड लॉर्ड थे फ्रांस के अंदर, उनको उसके लिए नाम यूज़ करते हैं गुलेटेन का। यानी गुलेटेन एक मशीन होती है कि जिसमें, जिसके नीचे आप सर रखते हैं, ऊपर से एक ब्लेड आता है और वो सर काट देता है। तो इस तरह फ्रांस के अंदर जितने भी बड़े बड़े लॉर्ड थे बड़े बड़े इस तरह के थे, उन सब के सर काट दिए गए। तो इस तरह बेसिकली जब एलीट से डिमांड्स की जाती हैं, जब जो वर्किंग क्लास होती है वो स्ट्रॉन्ग होती है, ज़्यादा होती है, तो उनके कभी इंटरेस्ट में ये जाता ही नहीं है कि वो उसको रजिस्ट करें। रजिस्ट करेंगे तो उसका नतीजा बहुत गलत होगा। अब इस सारी बात से हमें आर्ग्यूमेंट क्या निकलता है कि highly unequal distribution of political power lead toward political transformation, कि किसी मुआशरे में अगर जो डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ पावर है वो अनइक्वल होगी, गैर मुसावी जो पावर की तकसीम होगी, तो ज़ाहिर बात है एक तरफ फिर एलीट होगी, एक तरफ वो होंगे जो सब ऑर्डिनेट होंगे, जो मातहत होंगे। और जब मातहत इकट्ठे हो जाएंगे, अपना वो एक लीडर पैदा करेंगे और डिमांड्स पुट करेंगे, तो फिर political ट्रांसफॉर्मेशन आएगी, एलीट क्लास से फिर Democracy आएगी। ज़ाहिर बात है Democracy में लोग ज़्यादा होते हैं, वो अपनी मर्ज़ी का निज़ाम लाएँ, अपनी मर्ज़ी से हुकूमत चलाएँ, जैसा मर्ज़ी उनका political सिस्टम हो वो लेके आएंगे। तो अगर किसी मुआशरे में डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ political पावर ये इक्वल है तो वहाँ पर political ट्रांसफॉर्मेशन के चांसेस कम होते हैं। ज़ाहिर बात है वो पीसफुल होगा, कोई ज़रूरत ही नहीं है। जहाँ पर distribution of political power unequal होगी, वहाँ पर जो political ट्रांसफॉर्मेशन है उसके होने के चांसेस हमेशा ज़्यादा होंगे। तो ये है वो बेसिक तरीका कि जिसमें डेमोक्रेटाइजेशन फ्रॉम बिलो होती है, यानी लोग जो होते हैं वो Democracy लेके आते हैं। तो ये था बेसिकली कि किस तरह जो एलीट क्लास है वो Democracy की तरफ ट्रांजिशन करवाती है और किस तरह जो mass based mobilization है वो democratic transition का बायस बनती है। अगर आप कल्चर किस तरह इस बात को जस्टिफाई करता है कि democratic transition कैसे होती है और स्ट्रक्चर इस बात को कैसे जस्टिफाई करता है कि डेमोक्रे Democracy की तरफ ट्रांजिशन कैसे होती है, उस पर आप मेरी अलग से वीडियोस देख सकते हैं। आज की वीडियो में इतना ही। वीडियो देखने का शुक्रिया।